नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इंडस्ट्रियल ब्लॉग के एक नए और बेहतरीन वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ESP की। जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि ESP की वीडियोस तो सारी पड़ चुकी हैं, फिर हम यह ESP के ऊपर क्यों वीडियो बना रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये ESP दूसरे टाइप का है, ये बगास फायर्ड बॉयलर का है और ये हायरेक्ट यानी हिंद रेक्टिफायर्स लिमिटेड मुंबई इसका पैनल है। S four excite next generation, S four next generation की इसमें CDP दी गई है। तो चलिए बिना किसी डिले के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ESP का कब कब हम मेंटेनेंस वर्क करते हैं, कब ट्रांसफार्मर का मेंटेनेंस करते हैं, कितने टाइम ड्यूरेशन पे कौन सा मेंटेनेंस करते हैं, आज के इस वीडियो में हम उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी टेक्निकल डेटा हम आपके सामने रिप्रेजेंट करेंगे उसको शेयर ना करिए और स्क्रीनशॉट लेकर के अपनी डायरी में नोट करिए, जिससे आपके इंटरव्यू के क्वेश्चंस क्लियर होते जाएं। दूसरी बात, इस वीडियो में मैं ट्रांसफार्मर के मेंटेनेंस को भी इन्वॉल्व कर रहा हूं, मतलब ट्रांसफार्मर का monthly, daily, quarterly, yearly and 2 year, 3 year या 5 ईयर के बाद कौन-कौन सा मेंटेनेंस किस तरीके से होता है, उन सभी चीज़ों के बारे में आज हम जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये आपके सामने एक CDP है, हायरेक्ट मतलब हिंद रेक्टिफायर्स लिमिटेड का ये पैनल है, जिसमें एस फोर नेक्स्ट जनरेशन का हमारे पास CDP है। इसमें सामने आपको दिखेगा VDC, IDC, transformer primary current, voltage, wrapper, power down. साथ ही साथ इसमें कुछ बटन दिए गए हैं जिसमें H T on, H T off, escape mode, left right up down, inter menu, reset, ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं। और इसमें एलईडीज़ की बात करें तो एच टी ऑन की एलईडी है, एच टी ऑन जो एलईडी है वही ऑन ऑफ दोनों को शो करेगा, ready to start, wrapper on, remote mode और फॉल्ट, ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं। साथ ही साथ इसमें एक टाइप सी का पोर्ट दिया गया है जिसका यूज हम, हम कोई भी ऑपरेशन इसमें अपलोड करने के लिए करते हैं। चलिए अब एक तरीके से हम ये सारी चीज़ें जान गए तो अब हम धीरे-धीरे करके इसके कीपैड के बारे में जानेंगे। सबसे पहले एच टी ऑन और एच टी ऑफ का कीपैड समझ लीजिए। जब हम पैनल को चार्ज करते हैं, ESP को चार्ज करते हैं, उस समय अगर हम एच टी ऑन दबाएंगे तो हमारा एच टी ऑन होगा। H T in the sense high tension, मतलब हमारा ट्रांसफार्मर चार्ज हो गया। एच टी ऑफ मतलब हमारा ट्रांसफार्मर बंद हो गया। दूसरे एस्केप का मतलब बैक आना, लेफ्ट राइट अप डाउन तो आप समझ ही रहे हैं। इंटर मीनू दिया गया है और रीसेट दिया गया है। साथ ही साथ मैंने एलईडी की सारे डिस्क्रिप्शन आपको पहले ही दे दिया। दूसरी चीज़, ये ESP एक ऐसी खास ESP है कि ये बगास फायर्ड है, इसलिए इसमें जो कुछ भी है सारे जनरेशन्स को मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ। और अब जो भी हम आपको technical data, technical specification show करेंगे उसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप रख लीजिएगा।
सबसे पहले बात करते हैं हम जनरल स्पेसिफिकेशन की। इनपुट वोल्टेज 415 वोल्ट एसी है, फेज सिंगल है, voltage variation plus minus ten percent का है, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज की है, output voltage 110 kilo volt DC peak corresponding to 68 kilo volt DC mean. इसके बारे में हम बात करेंगे। करंट 400 मिली एम्पियर डीसी है और इसमें जो रेगुलेशन है वो प्लस माइनस फाइव परसेंट का वेरिएशन है। अब अगर आपसे कोई पूछे कि आपकी ESP का रेंज कितना है तो आप कहेंगे 400 मिली एम्प्स। क्यों कहेंगे? क्योंकि जो हमारा डीसी का आउटपुट वोल्टेज होता है वही हम ESP का रेंज मानते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। जब कभी भी हमें कोई भी पैरामीटर की सेटिंग करनी होगी तो सबसे पहले हमें सेटिंग करने के लिए पैरामीटर का पासवर्ड पता होना चाहिए। इसमें 3 अंक के पासवर्ड हमने डाले हैं ऑथेंटिकेशन के लिए, और साथ ही साथ जैसे ही आप पैरामीटर में इंटर करेंगे उसके बाद VDC, IDC, VAC, maximum spark rate ये ऑप्शन आपको दिखेंगे। VDC से हम डीसी वोल्टेज को कंट्रोल कर सकते हैं, IDC से हम डीसी करंट को कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे ज़रूरी बात वो ये है कि हम यहाँ पर दो फील्ड यूज कर रहे हैं, फील्ड नंबर 1, फील्ड नंबर 2। इसमें आसान भाषा में अगर मैं कहूँ तो इसमें मैक्सिमम हम 400 मिली एम्पियर तक ही चार्ज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा जो ट्रांसफार्मर है उसका आउटपुट करंट जो है वो 400 मिली एम्पियर ही है। चलिए अब आगे बढ़ते हुए हम सेटिंग पैरामीटर्स की बात करें तो नेक बीसी सेटिंग है, रैपर कंट्रोल है, पैरामीटर स्केलिंग है, सेट पॉइंट इनपुट है, event download, system configuration, special parameter, ये सारे हमारे पूरे के पूरे पैरामीटर सेक्शंस दिए गए हैं। अब इसमें जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला है, नॉर्मल यूज जो आप हमेशा करते हैं, वो है पैरामीटर सेटिंग का और रैपर कंट्रोल का। आपके यहाँ रैपर किस टाइप का लगा है ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा, कहीं आपके यहाँ प्लंजर टाइप का तो नहीं है या किसी एक मोटर पर ही पूरे रैपर को ऑपरेट तो नहीं किया गया है, उसी के अकॉर्डिंग हम रैपर की सेटिंग करते हैं। पैरामीटर सेटिंग, इसके पहले मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से पैरामीटर को हम सेट करते हैं। सबसे ज़रूरी बात ये जान लीजिए, अगर एक ऑपरेटर हैं और आप एक इंजीनियर हैं और चलते ड्यूरेशन में, मतलब हमारा ESP चार्ज है, उस ड्यूरेशन में हम किन-किन सेटिंग्स को यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर हम आगे बढ़े तो स्पार्क रेट 0 पर एम दिया है और टाइप 1 में 1 है, टाइप 2 में 0 है, सिस्टम हेल्दी है। चलिए हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। स्पार्क आप सब लोग जानते हैं कि जब कभी भी इलेक्ट्रोड और कैथोड के बीच में कोई भी कनेक्शन बनता है, टच होते हैं, तो वहाँ पर एक स्पार्क का जनरेशन होता है, चाहे उसमें हम आ, नमी आ जाए जिसके कारण भी हमारे ESP में स्पार्क होता है।
दूसरी चीज़, किलो वाल्ट की डीसी है, किलो वाट आवर का डीसी है, रन आवर है और सिस्टम हेल्दी है। ये सारे मैं आपको पैरामीटर दिखाता जा रहा हूँ वन बाय वन करके। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि पैरामीटर कितने टाइप्स के होते हैं, क्या-क्या होते हैं, तो यही पैरामीटर है, इन्हीं का आपको स्क्रीनशॉट लेकर के रखना है और याद रखना है। किलो वाल्ट मतलब हम कितना पावर ले रहे हैं किलो वाट का, और किलो वाट आवर का मतलब कितने घंटे तक हम किलो वाट पर आवर के स्पीड से चल रहे हैं। रनिंग आवर कितने देर से हम इसको चालू किए हुए हैं। दूसरी चीज़, ये जो <clears throat> एनर्जी किलोवाट आवर है, ये डिस्प्ले की एनर्जी है कि किलोवाट आवर कितना है। जब हम डिस्प्ले एच टी ऑन करते हैं उस समय ट्रांसफार्मर की यूनिट की रन आवर कितनी है वो दिखा रहा है। वी डी सी का मतलब होता है display peak value of D C voltage output. I D C का मतलब D C current output. V A C चार सौ वोल्ट, चार सौ इक्कीस वोल्ट जैसा कि मैंने आपको स्पेसिफिकेशन में बताया। I A C zero ampere show कर रहा है। सिस्टम हेल्दी है, मतलब किसी भी प्रकार का कोई भी फॉल्ट नहीं है, हम ई एस पी को चार्ज कर सकते हैं। दूसरी चीज़, यदि आप सबसे ज़रूरी जो चीज़ होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। यदि आप ई एस पी को पूरे सिस्टम को पैरामीटर को आप डी सी एस पर ले रहे हैं तो एक चीज़ का विशेष ध्यान दीजिएगा कि कभी भी ई एस पी के चार्जिंग को, मिली एम्पियर को या वोल्ट को, किसी भी पैरामीटर को चेंज करने का ऑप्शन डी सी एस पर ना दीजिए। दूसरी चीज़, ई एस पी कभी भी तुरंत तुरंत चार्ज नहीं करना चाहिए। मतलब अभी आपने ढाई सौ मिली एम्प पर चार्ज किया, उसके एक सेकंड बाद तीन सौ पे, उसके एक सेकंड पहले बाद डेढ़ सौ पे, ये नहीं करना चाहिए। सबसे ज़रूरी चीज़ ई एस पी में होता है कि उसको हम वॉच करें। दूसरी चीज़, ट्रांसफार्मर के मेंटेनेंस शेड्यूल क्या-क्या है। हम मंथली और क्वार्टरली इस सेक्शन में देखेंगे। ऑयल लेवल चेक करिए, रिले अलार्म चेक करिए, लोड एम्पियर चेक करिए, voltage, bushing, dehydrating breather, pressure release valve, ये सारे के सारे आइटम जो कि इंस्पेक्ट होने हैं, ध्यान देने हैं, उनके बारे में ये दिया गया है। मंथली में हम ऑयल लेवल को भी चेक कर सकते हैं कि क्या हमारा मंथली में कहीं ऐसा तो नहीं है कि ऑयल लेवल कम हो गया है, ऑयल डालना पड़े। रिले अलार्म चेक कर लीजिए, पूरे सर्किट में कहीं पे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। वोल्टेज चेक कर लीजिए, बुशिंग कहीं पंचर तो नहीं हुआ है। क्वार्टरली में हम क्या करते हैं, डिहाइड्रेट ब्रीदर करते हैं, मतलब एयर पैसेज को चेक करेंगे कि वो क्लियर है या नहीं है। दूसरी चीज़ कि हम प्रेशर वाल्व को रिलीज करेंगे और फिर बी एच रिले, बुखोल्ज रिले और silica gel breather, oil in transformer, B H relay, oil in transformer. देखिए अब क्वार्टरली के बाद हम ईयरली की बात कर लें तो ईयरली में आप सब लोग जानते होंगे कि हम सिलिका जेल को चेक करते हैं। तो सिलिका जेल हम चेक करेंगे कि हमारा सिलिका जेल प्रॉपर वे में है या नहीं है। वैसे हम हर साल सिलिका जेल को चेंज कर ही देना चाहिए, ये हमारे ट्रांसफार्मर के ब्रीदर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। दूसरी चीज़, ऑयल जो है वो हर दूसरे साल या तीसरे साल आपको ऑयल का ट्रांसफार्मर जो है वो उसकी एसिडिटी स्ट्रेंथ चेक करके हमें ऑयल को ड्राई करके फिल्टर करके दोबारा उसमें यूज कर लेना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो अगर हम आपसे बात करें ट्रांसफार्मर के मेंटेनेंस की तो आप सब लोग जान गए हैं। दूसरी जो आती है वो होती है कंट्रोल क्यूबिकल मेंटेनेंस की। कंट्रोल क्यूबिकल मेंटेनेंस का मतलब पूरे के पूरे पैनल में क्या-क्या हम मेंटेनेंस को चेक कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हीट सिंक चेक करेंगे, एससीआर चेक करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर चेक करेंगे, paper condenser, resistance conductor, contactor, switches, push button, meter, power connection, contactor, complete system. मतलब यदि आपका प्लांट चल रहा है तो ठीक है, अगर बंद होता है तो उस समय हम क्या चेक करेंगे उस पूरे पैनल में। तो सबसे ज़रूरी चीज़ तो ये है कि सबसे पहले आप पैनल की क्लीनिंग करवाइए, तत्पश्चात उस पैनल में जितने भी इक्विपमेंट लगे हैं उनको वन बाय वन करके सारे को चेक करिए। दूसरी चीज़ कि मेथड ऑफ कंट्रोल क्या होना चाहिए, एम्बिएंट टेम्परेचर क्या होना चाहिए, इंस्टॉलेशन कैसे होना चाहिए, एटमॉस्फेयर कैसा होना चाहिए, कैसा नहीं होना चाहिए, कूलिंग किस तरीके से हो सकता है और स्कोप ऑफ सप्लाई किस तरीके से किया जा सकता है, इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान देना होगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये छोटा सा वीडियो आपको bagasse fired boiler high rect Hind rectifiers limited के ESP की पूरी क्लियरेंस, क्लियरेंस दे दी होगी। अब रही बात इसके फिजिकल ओवरव्यू की, तो उस पर वीडियो मैं लेकर के आऊँगा जब हमारा ऑफ सीजन आएगा। क्यों? क्योंकि अब चलते हुए ट्रांसफार्मर के अंदर तो मैं घुस नहीं सकता, लेकिन इससे रिलेटेड वीडियो जरूर आएगी। Thanks for watching this video.